याग देखिए कैसा हो गया अभी पर असंद से अगर मीटप एक रायरेज करवाना चाहता है तो डेफिनिटी आप हमें मेल कीजिए वो त्रीपुरा वाल आए गया चलो फिर ट्रक खाई के लिए लेकर गया निकल पड़े होटेल रूम से और आज का हम लोग का जर्नी जो है शुरू हो चुका है तो सबसे पहले तो ब्रेकफास करना पड़ेगा कुछ अलका पुलकाजन नाश्ता जैसे की लाज वीडियो में बोल रहेते हैं गाइस के में भी हम लोग सोनापूर होके ही वापस ही पूड़े ना डैडिस ऑपन भाई वाई माईलिस तंदिग गया है केले मिट्र क्या-क्या था देखना भूल गया है पेट्रोल दलवाना बड़े है वह लोग का पेट बूजा और उसके बाद गाड़ी वह पेट्वाना पड़ेगा लास पेट्रोल डलवाय थे हाफ लोंग दोनों का जोड़ दो तो गूड मॉर्णिंग अभी आके जासना थोड़े पहले हम लोग पहुचे मारवाडी दावा से निकलने वाले तो यहां पर पराटा शराटे सब कुछ आ चुका है थोड़े पहले एक कांड हो गया था मतलब गिर गया था निको भाई के पेट्ट प सब्सक्राइब करेंगे चलो गाइस ब्रेकफास करके पेट बुजा सारा कुछ हो चुका है कंप्लेट और फिलाल ना बहुत दिल से पूरा लग रहा है कि पिछले कुछ दिनों से हम लोग सारे बाइडों के सांते तो भाई बाय करने के टाम फे दिल से कांफी बोरा लग रहा था तो डे updating भाई आप लोगो दिल रोख मिलेंगे और रोष गाइस फिलना पार मिला इतना प्यार मिलें कभी सोचे नहीं थे के स सारे ताबरतर स्क्वाट से हमारा मुलाकात होगा लास्ट जिप छ की अचापटर वाला है और चैप्टर टू जए वो शुरू होगा हो होगा घाई त्वाट्स कर रहे हैं उनसे बोलना था कि अगर कोई भी बंदा आप अपारसंट से अगर मीटफ वेगर आरेंज करवाना चाहता है तो डेफिनिटी आप हमें मेल कीजिए हमारा मेल एडिस सारा कुछ आपको नीचे डेस्किप्शन बॉक्स में मिल जाएगा साथ में आप हमें इस्टाग्राम पे में डीम वेगर कर स सब्सक्राइब करते हैं श्डाप के लिए परमिजन वगरा ले सके कान्टेक करना हमें वो तुर्परा वाल आए गया चलो फिर टृपरा का रस्ता ही है न उम्लाल खुला है ठोब है ना जो अभी पुलिस में अल्य है रिगारडिंग के सोनापूर टानिल जो है खुला हुआ है यह तो अगर्व है तो फ्लों को पता रहे हैं त। सब्सक्राइब तो माली दोर है अठाइस किले मिटर माली दोर के आगे हमें सोनापूर मिलेगा 60 किले मिटर अच्छा ठीक है उपर वाला हम कनना कि आज टनिल वागर में लफड़ा ना हो फटा फटा फटाम लोग निकल पाए यह कौंसा जागा है बदर पूर एक है चौरंग पहुच चुके है काटी काटी घुरा काटी घुरा तो थोड़ी पहले गाइस हम लोगों ने जो मार्केट क्रोस किया था ना उसके बाद से देखे कितना बीटिफुल से लोकेशन वाला एक रूड मिल गया है साथ में चोटा चोटा जीले और एक साइड में उन्हों टी गा पागान वाओ तभी थोड़ी देर में हम आसाम को बाइबे करने वाले हैं फिर से घुचने वाले हैं मेखा लेया यह वाला जो मेखा लेया समको बॉडरर रहना थोड़े यूनिक है क्योंकि एक ब्रीच कोश करते ही में आप लोग गुज जाएंगे और ब्रीच के इस क्रिश्च रेखेटल रहएं पॉटो सल देखते हैं तो आपको पुरा धुनला पाणी मिले यह शायद कुछ जो जो समय हो सकता होगा पहली टार्निंग ले लिया यह वाला जगा रोड है अभी वह साई यह तीन साल जैसा था अच्छा मर पूरा रोड में कभी जा तो अच्छा अच्छा इसलिए ट्रक वाला गड़ा बचा के चल रहा था यह तो पर चोटा सा गड़ा है दो तिन ट्रक गुच जाएगा अंदर इसमें गुच जाएगा ना ड्राइबर को ढूनके निकालना पड़ेगा अभी जो ब्रीज को स्किया थोड़ी दर पहले वहां पर जो एक्सीडिन वादर ट्रक का वही पर यहां साम आसाम और मेगा ले था मतलब प्रीज के इस तरब मेगा ले और प्रीज के उस तरब आसाम है मैं बोलना भूल गया था तो अभी फिलाल हम लों मेगा ले में घुच चुके है एसी में घुच के वहां एसी में है जो गाइस एनेज सीक्स वह मनूस हाइवे जिसमें हम लोग दो रात तक रुके हुए थे फिर से आज तो डिसें बना के आये थे एसी हाइवे से जाना आ आगे तो थोड़ी दूर आगे जाके हमें वह वाला टनिल दिखने को मिलेगा सो देखते हैं आज का सीन क्या रहता है बाकी रोड का हालत तो देखी सकते हो मतलब डूटी दिस लैंड स्लाइड इन ओल ना रोड का हालत बिल्कुछ खराब हो चुका है नहीं तो यह वाला रोड भी काफी अच्छा था पहले और से यहां तक लगबग हमको कितना टाम आइस यही हो जगह है जहां पर हम लोग 24 गंडा फसे हुए थे हां यह वाले गड़े में घुज गया था हंटर उस दिन रात को ना भाई अरे बाबरे फूल विट्टी काटिंग जल रहा है अभी भी मेरी को ड़ल लग रहा था है कि हम लोग जो खर पाएंगे की नहीं चलो शुकर है अभी कोई टेंशन नहीं है देखो गाइस इतना छोटा सा स्ट्रेच के लिए हम लोग दो रात रुके या पर दो रात अभी द कोई आदमी नहीं है कोई नहीं है और वहां पर देखिए गाइस दूर में मैं जुम मार के दे रहा हूं एक ट्राक नीचे गिरा हुआ है तो इसका शायद मेरे ख्याल से उपर से गिर गया था क्या हाले भई और हम लोग जो नाइट इस्टे किये थे हो गाइस यही पर सामने जाके यह वाले रस्ते से घुसके उस तरफ दीके छोटा सा कॉटेज है वहां पर उस केंपिंग किये थे मंदर टेंड पिछ किये थे यह वाला रोड फुल ट्राफिक जाम था लगबक 30 से 35-40 किलो मेटर तक अभी देखो पुरा रोड खा लिया गाइस कि अब चला रहा था तो एक चीज हो गया यह पास में आँ दिखा रहा हूं कि एलमेंट का वाइजर खोला था एक सेकंट के लिए आभी इसका हालत देखिए पता चलेगा आपको यह आख के नीचे देखिए पता चल रहा ना भाई हाँ पुरा फुल गया ना फुल गया यह तो अब यह बहुत दर्द कर रहा है ट्रक के बिचे का कुछ पतर है वह पर लगके फिर आख में आक में लग गया तो अब हाल यह पूल गया पूरा इक तो तो थोड़ा थक गये थे तो रेट बुल पी रहे और अभी चाना होना खाते फिर उसके बाद निकलेंगे बड़ी कपड़ा खोल के प्रणंगा हो गया और नहीं होता रहा है तो यह राजो स्थानी धाबा था तो यहां पर रोटी और डालदर का ओडर कर दिया था इधर में आचारे प्याज एक मिर्ची साधा खाना है आज तो काईस हम लोग का खाना खाना कंप्लीट हो गया और आप अग जो है ना ज्वाइक का बाइबास वारा रोड है टोल के पास में रास्तानी होटल बोलके अगर आपर टेस्क करना है को खाना बहुत ही मतलब सिंपल घर जैसा खाना है और सैंक्यू बढ़िया बहुत बढ़िया खाना बनाते हो तो आप आईएगा इधर में अभी हम आगे बढ़ते चलिए गाइस तो बाबर हाथी को थोड़ा हिलाता है अभी नीचे में रेन लेयर था ना उसको हटा दिया बोडी पुरा एकदम हलका हलका हो गया टेंशन नहीं है वैसा वैसा लेलिया पार्ट बटवा लेलिया फोन लेलिया यह जो राइट था ना बहुत ही जब हो चुका है यह वाला वीडियो अगर आप देख रहे हो तो प्लेलिस में जाके चेक किजिए गा और आखों में थोड़ा दर्द हो रहाता है फूल तो गया सूजन जैसा हो गया है बट इसमें अभी तो मलम मलम कुछ नहीं लगा है अगर पें थोड़ा ज्यादा हो गया तो फिर मेगाले के अंदर में किसी फार्मासी में जाके कुछ दिखाना पड़ेगा यह बहुत ही रिस्की वाला चीज है गाइस हेल्मेट का जो ग्लास है इसको हमाशा लगा करके रखो मेरा कोई मतलब वह मोटीब नहीं था कि मैं इसको खोल के चलाऊंगा बहुत गर्मी लग अंदर नहीं लगा आखों के ठीक एक्जेकली नीचे लगा राट के उपर बुल्डूजर क्या है भाई यह गाड़ी किदर से आया रहे बापा यह गाड़ी लगता है पूरा कादो के अंदर घुज गया था हम लोग लोग हारंगोजे के तो ना यह भाई भाई भी शाह रह लोग रहे है इसका हालत एक तो लग रहा है थार ना थार जैसा लग रहा भी यह अभी फिलार अपने असली रूप में आ चुका है तो तैकर बाइक वगए गाड़ी वगरा गंदा रखना नीचे एक जो में थोड़ा बहुत फंक्शनिंग काम काम करना बंद कर देता है और उसी कीचर के गाड़न ना फिर कल रात को पता नहीं क्या हुआ मेरा हॉण काम नहीं कर रहा था थोड़ा बहुत मगजमारी किये उसको रिपेर कर दिया वायरी चिल के कनेक्शन कर दिया अभी ठना टन टन होण बज़गा है यह होता है पावर का असली यूश चड़ाई में ओटिक करता है क्या दिमाग है इसका इसका दिमाग बेचके खा दिया है क्या घूनरा के मूह का साथ खा लिए यह राजू खौपड़ी तौर पर्यक्रफ cu मेरी भूलती में यह क्या चाहता था किसी बेवफा से वफा चाहता था तु जाने क्या बेकरारी बेदर्द बेमुराबत जा संग दिल हसीना देखी तेरी महबत अब मैंने जाना तुझ को बेरहम क्या लिखेला वाइ उदर में प्लीज विजिटेंगे ना जरूर जरूर विंटर्स में आएंगे विंटर्स क्योंकि इधर में मिजरम जाना है मुझे मिजरम से अगर कोई भाई देखे रहों है वीडियो एक कॉमें दरूर करना दाकि बहुत से भाई लोग गोल रहे थे हाफ लिखेला करना जिन्दी के एक दम फुलन पॉल्यूशन लगाना गाया पॉलिजिन खाय गाया तर फाइनली सिंगल टाटा भाई भाई शिलोंग बाइपास वाल फ्लाइओवर इसमें ज्यादा जैनरी चर्णा नहीं होता है जब भी जवाय साइट से आते ना तभी चर्णा हाँ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पुंद्रा सोला सत्रा अठरा उन्नीस बीस इकीस बाइस तेस चोविस पचीश हबिस सता इस फिर उधर में और आठ वाई कम से कम 40 टायर के इसमें बहुत हेवी समान जाता होगा जाता है तो अब होटा है कि तो आप देखिए का इस हाई मैं थोडहा बहुत रेश ले रहे और आखों में देखिए कैसा हो गया भी शाय सब देख सकते हो तो फिक् Kom आप से हो रहा ह। जहल रहा है जैसे तैसे क्या करना में कि रकाग करना है कि अ झाल झाल